नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी किसी फाइल को स्कैन करके पीडीएफ बनाना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि गूगल ड्राइव से किसी फाइल का फ़ोटो क्लिक करके यानी स्कैन करके pdf कैसे बनाते हैं। तरीका एकदम सिंपल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है यहाँ पे, बस आपको अच्छे से समझना है। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में गूगल ड्राइव को चालू कर लेना है। तो गूगल ड्राइव को चालू कर लीजिए और यहाँ पे आप होम ऑप्शन में आ जाइए। अब यहाँ पे आपको मिलेगा एक प्लस का आइकन या पेंसिल मिलेगी, तो इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको मिलेगा स्कैन, इस पर टच करिए और आपका अलाउ करने को कहेगा फ़ोन, तो अलाउ करिए और आपका कैमरा चालू हो जाएगा। कैमरा चालू होने के बाद आप अपने फाइल की फ़ोटो क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल के लिए दो फ़ोटो क्लिक करते हैं, एक ये वाली, तो राइट कर लेते हैं हम इसको। यहाँ से आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम इसे नन कर देते हैं, आपको नन कर देना है। अगर आप और फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं तो प्लस के आइकन पे क्लिक करें, दूसरा फ़ोटो लीजिए, जैसे कि मैं वाला फ़ोटो लेता हूँ, तो यहाँ पे ये हो चुका है। राइट वाले ऑप्शन पे टच करिए, यहाँ पे इस पर टच करने के बाद यहाँ पे ये आ चुका है। ऐसे आप जितने मर्जी फ़ोटो ले सकते हैं, बस कलर का ध्यान रखिएगा, कलर आप नन ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, वरना आप ब्लैक एंड वाइट भी ले सकते हैं। जितने मर्जी फ़ोटो ले लीजिए, दो फ़ोटो हमने ले ली है। यहाँ से आप इसे क्रॉप कर सकते हैं, यहाँ से कोई फ़ोटो हटा सकते हैं। आपको यहाँ पे ऊपर मिलेंगे तीन डॉट, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप मिलेगा पेपर साइज़, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप I S O A four रहने दीजिएगा। इमेज क्वालिटी आप यहाँ पे हाई कर सकते हैं। फिर बैक करिए, तो ये सेट हो चुका है। अब आप करिए यहाँ पे सेव, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे दिखा रहा है, आप इसका नाम डाल सकते हैं। सेव ऑप्शन पे क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करें। यहाँ पे आपकी फ़ाइल जो है सेव होने लग जाएगी। तीन लाइन पे क्लिक करें, फिर आप रीसेंड पे क्लिक करें और यहाँ पे आपका पीडीएफ आ चुका होगा जो आपने बनाया है। इसके तीन लाइन पे टच करें, यानी तीन डॉट पे टच करें, यहाँ पे तीन डॉट मिलेंगे और यहाँ पे आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड कर लीजिए और ये आपके अब इंटरनल स्टोरेज में आ जाएगा और ऊपर की तरफ से फाइल आपकी डाउनलोड भी होने लग जाएगी। तो हमारी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम इंटरनल स्टोरेज में जाते हैं और चेक करते हैं फाइल मैनेजर में जाके।
डॉक्यूमेंट्स में जाते हैं और पीडीएफ में जाते हैं तो यहाँ पे हमारा जो पीडीएफ है वो आ चुका है। आप देख सकते हैं स्कैन दिखा रहा है, हम इसे ओपन कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आप देख सकते हैं ये वही फ़ोटो है। मेरे फ़ोन का कैमरा थोड़ा ख़राब था इसलिए फ़ोटो अच्छी नहीं आई है, बाकी आप अपने फ़ोन के कैमरे से अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।